Zaika India ka यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे तुअर वाला keema बनाने की रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं। तुअर वाला keema बनाने के लिए हमने एक प्रेशर कुकर में चार से पाँच टेबलस्पून तेल गरम कर लिया है। इसमें हम डालेंगे हाफ टी स्पून जीरा, बारह से पंद्रह काली मिर्च, इसी के साथ डालेंगे एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा और एक तेज़पत्ता। जीरा जैसे ही तेल में चटकने लगेगा हम इसमें डाल देंगे प्याज। तो हमने यहाँ पर मीडियम साइज़ की चार प्याज को स्लाइसिस में काट लिया है और गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे और हाई फ्लेम पर प्याज को तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि इसका कलर सुनहरा ना हो जाए। प्याज का कलर लाइट गोल्डन होने तक हमने इसे फ्राई कर लिया है और इस स्टेज पर हम इसमें keema डालेंगे। तो हमने यहाँ पर रेगुलर फैट के साथ वाला 750 ग्राम यानी कि पौना किलो मटन का keema लिया है और इसी के साथ हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे या फिर एक टीस्पून से थोड़ा सा ज़्यादा नमक डाल दें। अच्छे से मिला लेंगे और अब हमें कीमे को तेल में अच्छे से फ्राई कर लेना है। गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे। कीमे को हमने हाई फ्लेम पर पाँच से सात मिनट तक तब तक फ्राई कर लिया जब तक कि इसमें से तेल ना रिलीज़ होने लगे और इसका कलर ना चेंज हो जाए। तो पाँच से सात मिनट तक फ्राई करने के बाद अब हम कीमे को बॉईल करेंगे। तो इसे बॉईल करते वक्त हम इसमें आधा कप पानी डालकर अच्छे से मिला लेंगे। प्रेशर कुकर को लीड से कवर करके हाई फ्लेम पर एक प्रेशर आने के बाद गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए इसे और बॉईल करेंगे। एक प्रेशर आने तक हाई फ्लेम पर और पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर बॉईल करने के बाद हमने गैस की फ्लेम को ऑफ कर दिया और इसके प्रेशर को खुद से रिलीज़ होने देंगे। अब लीड को खोल लेंगे। अब हमने गैस की फ्लेम को फिर से ऑन कर दिया है। आप देख सकते हैं कि keema बॉईल हो चुका है, लेकिन अभी भी इसमें कितना सारा पानी बाकी है। तो अभी हमें हाई फ्लेम पर इसे तब तक पकाना है जब तक कि इसका पानी सूखने ना लगे। तो हमने इसे तीन से चार मिनट के लिए हाई फ्लेम पर पका लिया जब तक कि इसका पानी ड्राई ना हो जाए। और इस स्टेज पर हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इसमें डालेंगे टमाटर। तो हमने यहाँ पर तीन टमाटर लिए हैं और इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे तुअर। तो हमने यहाँ पर 250 ग्राम तुअर ली है। वैसे तो हमने 500 ग्राम तुअर ली थी, लेकिन छीलने के बाद ये 250 ग्राम हो गई। और अब हम इसमें ऐड करेंगे डेढ़ टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, डेढ़ टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर और दो टीस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट।
अच्छे से मिला लेंगे और इन मसालों की कच्ची स्मेल दूर होने तक और टमाटर के सॉफ्ट होने तक हम इसे तीन से चार मिनट के लिए लो फ्लेम पर भून लेंगे।
टमाटर के सॉफ्ट होने तक और मसालों की कच्ची स्मेल दूर होने तक हमने तीन से चार मिनट तक इसे भून लिया है। और अभी आप देखेंगे कि हमने इसमें जो तुवर डाली है वो तुवर गली नहीं है, तो इसलिए हम इसमें एक कप पानी डालकर इसे अच्छे से मिला लेंगे।
तो तुवर के गलने तक हम इसे मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। तो हमने प्रेशर कुकर को लीड से कवर कर दिया है और मीडियम फ्लेम पर दो प्रेशर आने तक इसे पकने देंगे। मीडियम फ्लेम पर दो प्रेशर आने तक हमने इसे पका लिया और गैस की फ्लेम को ऑफ करके इसके प्रेशर को खुद से रिलीज़ होने देंगे और लीड को खोल लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि tuver keema बनकर बिल्कुल तैयार है। और इस स्टेज पर हम इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डालकर अच्छे से मिला लेंगे। वैसे आलू और मटर के साथ तो keema हम हमेशा ही बनाते हैं, लेकिन एक बार तुवर वाले कीमे की रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही बढ़िया keema बनकर तैयार होता है। तुवर वाले इस कीमे के टेस्ट को और भी बढ़ाने के लिए आप इसमें मीडियम साइज़ के दो आलू भी डाल सकते हैं, लेकिन आज हमने इसे सिर्फ तुवर के साथ बनाया है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे Zaika India ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।